हाई फ्रेंड्स आपका स्वागात है हमारे चाहरे महामाय सेलेक्सर में दोस्तों मैं सागर आज आपके सामने फिर से नंबर सिस्टम के एक बहुत महत्पूल टॉपिक जो की रूट अंडर रूट के कोस्टन्स को डिसकस करूँगा ये पार्ट फाइब फ्रेंड्स मैं आज डिसकस करूँगा कौन कोल से रूट अंडर रूट के कोस्टन्स को कैसे बनाए जाते हैं फ्रेंड्स तो ये जो टॉपिक है आपके ऐसे से रेलवे के एक्जाम में बहुत जright पूछे जाते हैं और बैंकींग के एकजाम में भी पूछे जाते हैं चले बात करते हैं चलते हrän तो आज लोगा रूट रूट के कोस्टन्स को कैसे हम ऐसान तरीकों में बना सकते हैं तो डिखे सर्दकू उसके पहले मैं को समझा देता हूँ आपको अगर दिया हुआ प्रस्ट प्लस या माइनस में रहे तथा infinity तक रहे अगर कोई question दिया हुआ है square root में दिया हुआ है under root में दिया हुआ है वो questions प्लस और minus में रहे और infinity तक रहे तो क्या करेंगा हम friends उस संख्या को ऐसे तो रहेंगे कि गुना करने पर उतना ही आए पर minus करने पर घटाने पर क्या हो एक आए फिर से मैं समझाता हूँ friends अगर कोई question अगर कोई question root under root में दिया हुआ है ठीक है plus minus में है और infinity तक है तो उस संख्या को ऐसे तो रहेंगे कि गुना करने पर उतना ही आए परंतु घटाने पर क्या आए एक आए अब देखे कोशन्स क्या दिया हुआ है यहाँ पर दिया हुआ है 2 under root 2 plus under root 2 plus under root 2 plus infinity तो friends इस से फ़र्ण में आगे एक कोशन क्या है इस pattern पर कोशन अधारी थे यह दोरों का अंतर क्या है 2 minus 1 क्या आगया 1 आगया अंतर एक आगया तो friends अब देखिए यह हो गया, factor हो गया 2 और 1 इसका factor हो गया अब देखिए plus अगर रहेगा तो हम जो बड़ा number रहेगा वो answer हो जाएगा अगर minus में कोशन रहेगा तो जो छोटा number रहेगा वो answer हो जाएगा मैं यहाँ लिख दे रहाऊ plus में क्या करेंगे greater number will be the answer बड़ा number क्या हो जाएगा आपका answer हो जाएगा greater number is the answer ठीक है अगर minus में रहेगा तो smaller number आपका answer हो जाएगा is the answer देखिए friends अब यहाँ देखिए क्या है plus में है तो क्या हो जाएगा greater number क्या हो गया 2 हो गया तो 2 is the right answer इस तरह चलिए दूसरे कोशन पर चलते हैं friends क्या दियावाए under root 12 plus under root 12 plus under root 12 plus infinity अब क्या करेंगे हम इसको तोरेंगे break करेंगे तो 12 को अगर तोरेंगे factor निकालेंगे तो इसका 1 into 12 भी निकल सकता है ठीक है 4 into 3 भी निकल सकता है और फिर क्या निकल सकता है 6 into 2 भी निकल सकता है देखिए ये दो गुला करने पर तो बारा आ रहा है लेकिन क्या बुला था माइनस करने पर एक आना चाहिए अगर 12 माइनस एक करते तो क्या आता है 11 आता है मतला हम इसको ले नहीं सकते है 4 माइनस 3 करते तो क्या आता है हम इसको ले सकते है तो मतला 4 और 3 इसका क्या हो जाएगा 4 इंटू 3 इसका फैक्टर हो गया अब क्या है plus का sign है means answer क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा तो इसका answer क्या हो गया friends 4 हो गया ठीक है चलिए दूसरे कोसर में चलते है यह minus है कोसर में ठीक है अब देखे 42 का हम क्या करते है factor निकालते है इस तरह factor निकालेंगे क्या हम रिटता है 1 into 42 factor हो गया 7 into 6 हो गया factor 21 into 2 हो गया factor ठीक है अब देखे minus करने पी क्या आनाची 7 minus 6 करते तो 1 आ रहा है तो यह हो जाएगा 7 into 6 इससा क्या हो गया factor हो गया जो हम इसके लिए लेंगे अब क्या है कोसर में आपका minus है sign है अब मैंने आपको बताये कि अगर minus है sign रहे तो हम लोग क्या करेंगे smaller number उसका क्या हो जाएगा answer हो जाएगा जब minus है sign है 7 और 6 में से क्या answer हो जाएगा smaller number कौन सा है 6 6 is the right answer चलिए अब और कोसर के तरफ चलते है देखे friends अगले कोसर में चलते है under root में रहेगा multiply में रहेगा और plus infinity तक रहेगा तो answer swim वही number हो जाता है मतलब इसका answer क्या हो जाएगा simplify ही हो जाएगा ऐसका answer ऐसे कोई भी कोसर में आएगे जो की गुना में रहे और infinity तक रहे तो उनका उसका answer क्या हो जाएगा वही संख्या स्वैम हो जाएगा चले अब दूसरे टैप में चलते हैं तीसरे टैप में चलते हैं अगर गुना में infinity तक नहीं हो तो n terms तक हो तो क्या करेंगे तो friends अगर गुना में रहें सवाल लेकिन infinity तक नहीं हो n terms तक हो तो उसके लिए एक formula होता है a के power 2 raised to power n minus 1 बटा 2 के power n ये याद रखेंगा friends क्या है a 2 के power n minus 1 के power 2 के power n ये ठीक है अब देखें पहला कोसर में बनाते हैं हम लोग उस formula से क्या है under root 5 under root 5 under root 5 गुने में दियावा है अब तो infinity नहीं है अगर infinity रहता है तो simply answer वह एक ang swim हो जाता है means 5 ही answer हो जाता है लेकिन infinity नहीं है इसमे नंबर of terms कितना है कितना लिखा गया है तीन बार लिखा गया है friends ठीक है अब क्या करेंगे एक जाया क्या हो जाएगा 5 हो जायगा ठीक है ब 2 के power n 2 के power 3 minus 1 बटा 2 के power 3 हो जाएगा ठीक है friends, तो 5, 2 के पावर 3 कितना हो जाता है, 8 हो जाता है, 8 माइनस 1 बटा 8, क्या हो गया 5, 7 बटा 8, यह answer हो गया friends, ठीक है, अब इसी तरह अगले को से देखते हैं, क्या दिया वह रूट अंडर 7, गुने रूट अंडर 7, गुने रूट अंडर 7, गुने रूट अंडर 7, इसको stop कर दिया, infinity तक नहीं गया, ठीक है, तो कितना बड़ लिखा है 7 को, 4 बड़ लिखा है, ठीक है, तो यह n कितना हो गया, n इकोल चू 4 हो गया, a क्या हो गया, a जो term है, जो संख्या दिया वह वह हो गया, संख्या, तो क्या हो गया 7, 7 ठीक है, 2 के पावर 4 माइनस 1, 8, 16, यह क्या हो गया, आपका answer हो गया, so under roots के सवाल, 3 प्रकार के आते हो, और इस तरह के question पूस्ते हो, friends, friends, मैं आसा करता हूँ, यह वीडियो आपको अच्छा लागा होगा, हमसे जूरे रहने के लिए महमाय सेलेक्सिकों सब्स्क्राइब कीजिए, और हमें motivate करने के लिए कि maths related जितने भी chapter से मैं आपको अच्छे समझा सकूँ, like बटन दवाएए, कि आगे मैं आपके लिए इस तरह के वीडियो लाता रहूँ, thanks